हेलो दोस्तों वेलकम टू आवर यूटुब चैनल और आज की वीडियो में हम इस वन किलो वोट सोलर पैनल जो हमने तीन मीने पहले इंस्टॉल किया था आज उसका हम कापेसिटी टेस्ट करने वाले हैं कि यह एक दिन में कितना प्रोडक्शन करके देते हैं मेटर की सायता से हम चेक करेंगे पहले तो हम चेक करेंगे कि जब पैनल गंदे होते हैं तब कितना प्रोडक्शन होता है सेकंड टाइम हम चेक करेंगे जब पैनल क्लिनिंग होते हैं पूरा साप होते हैं तब कितना प्रोडक्शन हमें देते हैं एक दिन के अंदर सर्दियों का मौसम में द मात बजे अभी जो पैना लेना वो एकदम गंदे एक माइने से हमने साफ सपाई नहीं किया इसका माइनेस वाला वायर अलग कर दिया है जाप पर हम यह लगा देंगे यू केन सी वाल्टेज 55 वाल्ट है कैबसीटी वगार उसका हम कलियर कर देते हैं यह कलियर कर दिया इसको भी कलियर कर देते हैं यह लगा दिया पॉजिटीव वायर और यह लगा दिया नेगटीव एंड यह वाले जो दो है यह जाएंगे सी जे हमारे MPPT कंट्रोलर के इंदर वह नेगेटीव वायर हो यह पर लगा देना आउटपूट का इसको लगा दिया हमने यह पर भी जा रहा है यह वाला प्लस यह माइनस इंपूट और यह माइनस आउटपूट यहां से करण्ट ही आ जा रहा है मिटर के त दोस्तों अभी टाइम हो चुका है आठ बच कर 30 मिनट 153 वाट आ रहे हैं भी 2.65 एंपियर और 57 वॉल्ट इस सोलर पैनल का प्रोडक्शन दोपर के 11 बजे 400 वाट भी मिल रहे हैं में भी हो चुकी है रात और यह 2.5 किलोवट हो सकता है कि जो हमारी बैटरी है वो पूल चा किया है तो दोस्तों अभी दोपर के दो बज़े है दूसरा दिन है और किलोवट हमने यूज किया अभी तक वह 1.9 किलोवट था तो यह था कल का प्रोडक्शन 2.64 यूनिट और आज जो साम को बैटरी का मुल्ट इस था वह 25.4 वोल्ट था तो आप मुझे बताओ यह ना प 424 वोल्ट 427 वोल्ट का वियोसी 48 वोल्ट और 8.8 एंपियर तो आज हम करने वाले पैनल की सफाई और देखेंगे कि कितना आउटपूट हमारा बढ़ता है तिक है 420 वोल्ट का भी मैं मिल रहा है चारों को साफ करने के बाद में मिल रहा है 404 वाल्ट का आउटपूट ज्यादा बढ़ा है पहले 9 एंपियर आ रहे थे भी 10.8 आ रहे हैं अब भी वापिस लगाया है जो वियोसी है वह 64 वोल्ट पर है ओके इस चोटी सी क्लिप में आप देखिए कि जो MPPT कंट्रोलर है व वाल्टेज को और MPR को किस परकार पिक करता है सोलर पैनल से स्लोली MPR बढ़ाता है जा तक कि वाल्टेज यह वो सिंग्निफिकेंट रोपन न हो जाए तब तक यह MPR बढ़ाता रहता है जो कि आपको मैक्सिमम प्रोडक्शन देता है कल अमने पैनल को एकदम क्लीनिंग किया था और आपको बता है था कि 80 वाट का जो पावर है वजएदा मिलता है जब पैनल पूरी तरी के से क्लीन होते है तब हमें कितना बैक अप मिलता है तो अभी 68 वाट का में पावर मिल रहा है अभी मॉर्निंग के आठ बजे किलो और बादलों से पूरा गमगोर हो चुका है आज हमारी बैटरी आए वह 100 परसेंट खा लेए साथ में गर का लोड पी चलेगा तो देखते हैं कि पैनल कैसे हैं हमारा पैनल है साफ है तो सर्दियों में कितना फुट फुट निकालता है आठ बजे चारू की आए और देखते है कि साम को अच्छे बजे तक कितना हमें किलो वाट मिलता है एक घंटे बाद 243 वाट का करण्ट आ रहा है चपन मिन्ट हो चुका है तो दोस्तों अभी हो चुका है पांच बज़कर 30 मिनट और यह हमारे पूरे डे का एनर्जी हार्वेस्टिंग जो की 3.25 किलो वाट आवर्स है सर्दियों का दीन है और एंड इसको हमने गर्मियों में लगा था तब जहापर हमें सन मैक्सिमाइज मिलता है सिद्धी केरिने पड़ दिया उसी साब से सो सर्दियों में हमें इतना पावर मिला है 3.23 किलो वाट आज पूरा दिन एकदम सनी था टोटल रेनिंग टाइम में वो है 9 गंटा और 25 मिनट ये हैं तीन पैनल शिशॉन के और ये हैं अबड़ानी का पॉली पैनल 14 meter और these passport का अटना जो 12 सेल इसके एकटिल है बाकी इन सेल का जो diameter है वह इतना है लेकिन इस सेल का इवह निटना थोड़ा ये सेल बड़ा है और ये सेल चोड़ है लेकिन इसमें जो ये वे गाये हुए जो कि आप इसमें देख सकते हो इस वजह जैसे भी पावर आउट पुटे वो कम हो सकता है सो इसको हम ने लिया था 32 रुपे में एक पैनल ये था 340 वट का 20 पैनल मारे पास था जो की गवर्मेंट सबसीडी के थिल सॉलर पंप के लिए मिलते हैं वाटर प्रोजेक्ट में सो दोस्त थैंक्यू फर वोचिंग और अगर वीडियो पसंद आयो तो लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो और नए आये हो तो बेल अकन को भी क्लिक करो थैंक्यू और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर